सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका caruniversity की एक नई वीडियो में। आज आपके सामने एक Tata Safari jet edition और ये सफारी का बिल्कुल टॉप एंड वेरिएंट है XZA plus jet edition. तो ये ऑटोमेटिक में है और आप देख सकते हो इसका पूरा वॉक अराउंड मैं आपको देने वाला हूँ और पूरे डिटेल्स के साथ मैं ये वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ। हैशटैग jet edition है ये। बहुत से एडिशंस आए हैं Tata Safari और हैरियर के भी, जिनसे स्टार्ट हुआ था एडिशन आना वो है एडवेंचर एडिशन, उसके बाद आया था डार्क एडिशन, फिर आया था काजीरंगा एडिशन, उसके साथ ही गोल्ड एडिशन भी आया था इसका, और उसके बाद आया है ये jet edition. तो इसमें भी खास क्या है तो ये स्टार लाइट कलर आप देख सकते हो, ये इसकी खासियत है। उसी के साथ आपको हैशटैग जेट की बैजिंग हर जगह दिखाई देने वाली है। और उसके बाद इसमें इंटीरियर और थोड़े बहुत तो फीचर्स में भी चेंजेस है, जैसे कि इसमें additional wireless charger, air purifier, ventilated seats, ये एक्सक्लूसिव आपको star light colour with dual tone finishing के साथ रूफ, इन सारे फीचर्स के साथ ये सेवन सीटर है। इसमें सिक्स सीटर का भी ऑप्शन आता है, जिसमें जो सेकंड रो की सीट्स है, कैप्टन सीट्स, वो वेंटिलेटेड भी मैं आपको मिल जाएंगी उस वाले एडिशन में, मतलब वो सिक्स सीटर कन्वर्जन में। लेकिन ये सेवन सीटर वर्जन है तो इसमें आप आपको प्रॉपर सेवन सीट्स मिल जाएंगी। इसकी एक शोरूम प्राइस है बाईस लाख पैंसठ हज़ार रुपये। काजीरंगा एडिशन से सिर्फ पाँच हज़ार महंगी है ये। टाटा अपनी गाड़ियों में हर बार कुछ नया लाने की कोशिश करता है। ये एडिशंस वगैरह लाके कस्टमर्स को हैप्पी और जो आकर्षित करता है वो एक अलग ही बात रहती है मार्केटिंग की। आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एलईडी डीआरएल्स मिल जाते हैं जो कि इंडिकेटर का भी काम कर लेते हैं। अभी मैं दिखाऊंगा आपको ये किस तरह से इंडिकेटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। इस तरह से इंडिकेटर जलता है इसका और वापस ये डीआरएल हो जाती है ऑन। इस तरह से हमें हेलोजन सेटअप मिलता है हेडलैम्प का और प्रोजेक्टर हेडलाइट भी है। फुल्ली एलईडी हेडलैम्प्स मिल जाएंगी हमें काजीरंगा एडिशन और इसकी जो jet edition है उसमें फॉगलाइट उसके नीचे ही है। और इस तरह से आपको पूरा इसका फ्रंट ग्रिल का प्रोफाइल मिलने वाला है। पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग के साथ क्रोम की ग्रिल की लाइनिंग है और सिल्वर कलर की आपको स्किड प्लेट यहाँ पर मिलने वाली है। पूरा बम्पर और इसका फ्रंट लुक आप देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा रोड प्रेजेंसिव इसका लुक है। यहाँ पर आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलने वाले हैं। इनकी जो प्रोफाइल है वो है two thirty five sixty R eighteen, अठारह इंच का ये टायर है और बहुत ही अच्छे लुक के साथ ये आपको मिलने वाली है। jet edition की बैजिंग और इस तरह इसके बड़ा साइज़ का आपको ओवरएम मिलने वाला है जिसके अंदर टर्न इंडिकेटर मौजूद है। कोई कैमरा 360 डिग्री कैमरा वगैरह नहीं आता है इसमें। बड़े साइज़ का है, आप देख सकते हो मेरे हाथ जितना बड़ा इसका ओवरियम है। यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है जिसको दबाने के बाद इसका ओवरियम जो है वो बंद, फोल्ड अनफोल्ड हो जाता है इस तरह से।
बहुत ज़्यादा फीचर लोडेड और सारे प्रैक्टिकल फीचर्स इसमें आ जाते हैं एक्सेप्ट एडास। एडास आपको सिर्फ एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो एडिशनल है वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। रियर में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे, ऑल फोर डिस्क ब्रेक आते हैं यहाँ पर। और इस साइड आपको इसका डीजल टैंक और फ्यूल कैप मिलने वाला है। 50 लीटर का इसका डीजल टैंक कैपेसिटी है और ये सिर्फ डीजल में आती है, पेट्रोल में नहीं आती। और इसका क्वार्टर ग्लास देख सकते हो आप कितना बड़े साइज़ का है। इसकी क्रोम की लाइनिंग, ऊपर आपको रूफ रेल्स पे सफारी की बैजिंग, पूरी ब्लैक कलर की रूफ रेल्स है, शार्क फिन एंटीना और पैनोरामिक सनरूफ आप देख सकते हो इसकी बहुत बड़े साइज़ की है। और इसका रियर लुक आप देख सकते हो, यहाँ पर सब कुछ भरा भरा सा लग रहा होगा। वाइपर मिल जाता है, डिफॉगर्स मिल जाते हैं, localforvocal की बैजिंग अलग से मिल जाती है। यहाँ पर स्टॉप लैंप है, वॉशर है, स्पॉइलर है बड़े साइज़ का। सब कुछ चीज़ें आपको सटल और एलिगेंस लुक प्रोवाइड करने वाली है। इस तरह की आपको खूबसूरत टेल लाइट्स मिलने वाली है। ये ऑन कर दी मैंने आपको दिखाने के लिए, आप देख सकते हो रात में कैसा लुक निखर के आने वाला है ये गाड़ी जब आप रास्ते पर निकालोगे। इस तरह से आपको इसका पूरा रियर लुक मिलने वाला है। बहुत अच्छे से डिज़ाइन की गई है और जो टेल लाइट का डिज़ाइन भी है वो बहुत ही अच्छा स्लिक रखा गया है। इसका रियर बम्पर आप देख सकते हो, दो रिफ्लेक्टर्स के साथ आपको यहाँ पर दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, दो फॉग लाइट्स भी है यहाँ पर आप देख सकते हो। इस तरह इसकी फॉग लाइट्स मिल जाती है, रिफ्लेक्टर्स भी है और फेक डिफ्यूज़र के साथ इस तरह की सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको रियर कैमरा मिलने वाला है। पूरा यहाँ पर पियानो ब्लैक कलर का यूज़ भी अच्छे से मेंटेन किया गया है और ये स्टार लाइट कलर भी अच्छा लग रहा है, बुरा नहीं लग रहा, बहुत खूबसूरत लग रहा है इस गाड़ी पे। क्योंकि ये डुअल टोन कलर में है तो उससे भी एक अलग ही रोड प्रेजेंस पैदा हो रही है। ऊपर आप शार्क फिन एंटेना देख सकते हो, पियानो ब्लैक कलर में है पूरा, शाइनी ब्लैक कलर आप इसे बोल सकते हो। यहाँ पर भी पूरा ब्लैक कलर का अच्छे से यूज़ है। और चलिए ओपन करते हैं इसका बूट। यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन दिया गया है, उसके अलावा आप चाबी से भी इसे ओपन कर सकते हो, चाबी पे बटन दिया गया है अलग से। कुछ इस तरह की की हमें देखने को मिल जाएगी। लॉक, बूट ओपनिंग, अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प का बटन है यहाँ पर। चारों बटन अलग-अलग दिए गए हैं। बहुत ही अच्छी स्मार्ट की यहाँ पर हमें दो चाबियाँ सेम देखने को मिल जाएंगी Tata Safari में। इस तरह से ये ओपन करते हैं अब और आपको दिखाते हैं इसका बूट स्पेस। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन से ही हम इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर हमें अच्छे से ट्रिम दी गई है और सारी सीट्स ओपन होने के बाद हमें यहाँ पर 73 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। इसके नीचे हमें टायर इन्फ्लेटर, पंचर किट वगैरह ये टाटा देती है सारी गाड़ियों में। लाइट्स भी अवेलेबल है बूट में। और ये सीट फोल्ड कर देते हैं हम और आपको दिखा दे कितना स्पेस बन जाता है। प्रॉपर फोल्ड कर देते हैं, पूरी सेकंड रो भी फोल्ड कर देते हैं।
तो इस तरह से ये पहले तो इसकी थर्ड रो फोल्ड कर दी मैंने आपके लिए। चलिए इसकी सेकंड रो भी आपके लिए फोल्ड कर देते। तब तक आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसी तरह की आपको नॉलेजफुल वीडियोस आप तक मिलती रहे, आपको पहुंचती रहे और हमको भी मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए फोल्ड कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी जो थर्ड रो है उसे फोल्ड करने पर आपको साढ़े चार सौ लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा और इसकी जो सेकंड रो सीट है वो फोल्ड करने पर आपको 981 लीटर का बूट स्पेस मिल जाएगा, जो कि एक अपने आप में ही बड़े साइज़ का मतलब बहुत ह्यूज माना जाएगा। इसमें दो तीन लोग तो आराम से सो जाएंगे, इतनी जगह बन जाएगी। थर्ड रो के लिए यहाँ पर एसी वेंट्स है, एसी कंट्रोल करने के लिए नॉब है, बॉटल होल्डर है। इस साइड आपको बॉटल होल्डर के साथ दो चार्जिंग पोर्ट्स है और एसी वेंट्स यहाँ पर भी है। मतलब आपको थर्ड रो में भी अच्छी खासी फैसिलिटीज़ एंड फीचर्स मिल जाएंगे। थर्ड रो में भी अच्छा खासा ध्यान रखा गया है टाटा ने, Tata Safari में। और हैरियर में भी आपको सेकंड रो तक सारी फीचर्स एंड कन्वीनियंट जो चीज़ें हैं वो मिल जाएंगी। इसका डोर पैनल आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बेज कलर के साथ है ये, अलग अलग कंपार्टमेंट्स के साथ। स्टार लाइट कलर का भी यूज़ है और सॉफ्ट टच का भी यूज़ है। JBL की बैजिंग मिल जाएगी ट्विटर्स पे और इस तरह डोर ओपनर है और इसके अंदर लाइट्स भी है, एम्बिएंट लाइटिंग के साथ आता है इसका Jet Edition. चलिए इसकी सीट्स ऊपर कर देते हैं और आपको दिखाते हैं अंदर का स्पेस कितना रह जाता है। इस तरह ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट हो जाएंगी सीट्स ताकि आपको थर्ड रो में जाने के लिए जगह बन सके। आर्मरेस्ट आता है बड़े साइज़ का जिसके अंदर दो कप होल्डर्स है और परफोरेटेड सीट्स है ये, आप देख सकते हो। ट्रायंगल शेप इस पे आता है बना हुआ। उसके बाद यहाँ पर आप नोटिस करोगे दो चार्जिंग पोर्ट्स है, एक टाइप सी और एक यूएसबी आउटलेट के द्वारा आप चार्ज कर पाओगे। और एसी वेंट्स पिलर्स पे मिल जाएंगे। ऊपर पैनोरामिक सनरूफ है बड़े साइज़ की। और इस तरह से इसका डोर पैनल पडल लैम्प के साथ, बॉटल होल्डर के साथ है, बड़े साइज़ का डोर है इसका रियर का। चलिए फ्रंट डोर भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका फ्रंट डोर, यहाँ पर भी आपको सॉफ्ट टच लेदर का work and puddle lamp and इस तरह स्पीकर, बॉटल होल्डर है बड़े साइज़ का, दो बॉटल होल्डर और एक अम्ब्रेला होल्डर भी है यहाँ पर। इस तरह आपको चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स यहाँ पर मिल जाएंगे, एक ऑटो फंक्शन के साथ है। इस तरह डोर ओपनर है बड़े साइज़ का जिसके अंदर लाइट है, आप देख सकते हो ब्लू कलर की लाइट जल रही है अंदर। डोर हैंडल एंड यहाँ पर लेदर का वर्क है, पूरा सॉफ्ट टच में है ये पूरा पैनल। स्टार लाइट कलर में आपको ये पैनल मिल जाएगा और ओवरियम का कंट्रोल आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल एंड एडजस्टेबल इसके ओवरियम है।
जो कि यहाँ से कंट्रोल होंगे दोनों साइड के। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और उसके बाद नोटिस करोगे आप इसकी फ्रंट सीट्स को। तो इसकी जो फ्रंट सीट्स है वो आपको वेंटिलेटेड मिल जाएंगी। उसी के साथ ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट के साथ आती है। सिक्स वे इलेक्ट्रिक एडजस्टमेंट के साथ इसकी सीट आती है। आगे पीछे ऊपर नीचे रिक्लाइन भी ये इलेक्ट्रिकली हो जाती है, मतलब अच्छे से वर्क करती है। बिल्कुल प्रॉपर आपको एक फिनिशिंग के साथ इसकी सीट्स मिल जाएंगी। और ये वेंटिलेशन के साथ है, वेंटिलेटेड सीट्स आती है इसमें, जो कि एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में मिसिंग फीचर है। इस तरह से ये परफोरेटेड है, यहाँ से हवा आती है जिससे आपको पसीना नहीं आने वाला। इस गाड़ी में कोई थकावट नहीं महसूस होने वाली। हैशटैग जेट की बैजिंग और दो हेडरेस्ट एडजस्टेबल है, दो क्या सारे ही हेडरेस्ट एडजस्टेबल है इस गाड़ी में। आप देख सकते हो इसका प्यारा खूबसूरत इंटीरियर, बहुत ही ज़्यादा लग्जरी फील दिलाता है ये। और कई बार तो लोग ये इंटीरियर देख के ही फिदा हो जाते हैं और इसे खरीद लेते हैं। कई लोगों का कहना है कि कई बार इसके लुक्स के वजह से ही इसे पसंद किया जा रहा है और इसे एक ही बार देखने पर लोग इसे खरीद ले रहे हैं, क्योंकि इसकी जो एक्सटीरियर देख लो, इंटीरियर देख लो, बहुत ही प्यारा इंटीरियर है इसका और एक्सटीरियर तो गजब ही लगता है। रोड प्रेजेंस तो बहुत ही प्यारी है इसकी। कई लोग इसे मुड़ मुड़ कर देखते हैं कि कौन सी गाड़ी चल रही है। डार्क एडिशन तो बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ है इसका। और ये है आपके सामने इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। सात इंच की स्क्रीन है ये आपके सामने, जहाँ पर आपको एक साइड में आरपीएम मीटर दिखाई देने वाला है, लेकिन ये डिजिटली आपको शो हो रहा होगा। 6000 तक की इसकी आरपीएम मार्किंग है, आप देख सकते हो। और फ्यूल गेज आपको बीच में मिल जाएगा इस तरह से। और 220 तक की इसकी टॉप स्पीड मार्किंग है। और मैंने इसके बहुत से वीडियोस देखे जहाँ पर लोगों ने इसे 160, 180 तक भगा भी लिया है। उसके बाद भी ये स्टेबल रहती है हाईवे पे, बहुत ज़्यादा स्टेबल रहने वाली गाड़ी है ये, पहले तो मैं बता दूँ। और लेदर रैप पूरा स्टीयरिंग व्हील है इसका। सारे कंट्रोल्स आपको इस तरह से मिल जाएंगे स्टीयरिंग पे। स्क्रीन के लिए 8.8 इंच की ये टच स्क्रीन है, जिसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सब है। Connected car features, inbuilt navigation, Bluetooth, FM, USB, aux, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मिल जाएगी। उसी के साथ इस तरह आपको फिजिकल नॉब मिल जाएगा वॉइस कम ज़्यादा करने के लिए, मतलब जो वॉल्यूम है उसे कम ज़्यादा करने के लिए अलग से नॉब मिल जाती है। उसी के साथ स्टीयरिंग पे जो कंट्रोल है उससे भी आप बहुत से चेंजेस कर सकते हो, स्क्रीन पे कंट्रोल पूरे हो जाएंगे। कैबिन एयर क्वालिटी कंट्रोल भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, मतलब एयर प्योरीफायर इसमें इनबिल्ट है, अलग से दिया नहीं गया, जैसे कि क्रेटा और बाकी गाड़ियों की Hyundai में जैसे आता है वैसे अलग से नहीं दिया गया है। इसमें इनबिल्ट ही आपको कैबिन एयर प्योरीफायर मिल जाएगा। ऊपर आपको डे नाइट आईआरवीएम जो है वो ऑटोमेटिक मिल जाता है। उसके ऊपर माइक है, यहाँ से आप बात करोगे। और वाइट कलर की एलईडीज़ पूरे गाड़ी में आपको जो लाइट्स मिलेंगी रूफ माउंटेड वो सारी एलईडीज़ है। यहाँ पर पैनोरामिक सनरूफ के सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे बीच में। तीन अलग-अलग मोड है जिससे आप सेट कर पाओगे इसे। वन टच में ओपन हो जाती है और वन टच में ही ये पूरी सनरूफ क्लोज भी हो जाएगी।
और बड़, बहुत बड़े साइज़ की ओपन हो जाती है। आप देख, आपने देख लिया होगा कि ये ह्यूज साइज़ में ओपन हुई है। कई गाड़ियों का कैसा रहता है कि दिखती बड़ी है लेकिन ओपन नहीं होती, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, पूरी ओपन हो जाएगी। सेटिंग्स वगैरह में देखोगे तो सारे कंट्रोल जो है, थीम्स वगैरह आप यहाँ पर सेट कर पाओगे। 8.8 इंच की ये टच स्क्रीन है जिसमें आपको सारी चीज़ें मिलने वाली है। रियर कैमरा भी इसमें मिल जाता है, उसकी भी क्वालिटी ठीक ठाक है, एवरेज साइज़ की क्वालिटी आपको इसके रियर कैमरे का भी मिलने वाली है। यहाँ पर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे और कनेक्टेड कार फीचर्स भी आते हैं, जिससे गाड़ी की जो एक ऐप आती है उसकी सहायता से आप सारी गाड़ी के कंट्रोल्स ऐप द्वारा भी इसे कंट्रोल कर पाओगे। मतलब गाड़ी चालू करना है, सनरूफ खोलना, इस तरह की चीज़ें आप मोबाइल में घर बैठे ही कर सकते हो। चलिए मैं अभी आपको इसका साउंड सुनाता हूँ। इसमें एडिशनल सबवूफर और एम्पलीफायर भी दिया गया है।
कुछ इस तरह से हमें इसकी साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। इसमें JBL का साउंड सेटअप आता है पूरा, चार स्पीकर, चार ट्विटर्स और एक सबवूफर के साथ इसका साउंड सेटअप आता है पूरा। तो आप देख सकते हो स्टीयरिंग पे सारे कंट्रोल्स मिल जाएंगे आपको।
ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आता है यहाँ पर, और उसके नीचे है ये टेरेन मोड्स। इसमें आपको अलग से terrain modes देखने को मिल जाएंगे, rough road, wet mode, dry mode, sand mode, city drive mode, sport mode, ये सारे मोड्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे।
Rough road mode activated.
और ये बोलती भी है गाड़ी, आपको इस तरह से पता चल जाएगा कि जब आप मोड चेंज करोगे।
Rough road mode activated. Wet mode activated. City drive mode activated. Wet mode activated.
इस डायल के साइड में आपको ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन मिल जाएगा अलग से, और इस साइड पे आपको हिल डिसेंट कंट्रोल का बटन मिल जाएगा। और ये है इसका gear box, six speed automatic gear box है ये, Hyundai source automatic gear box है ये, बहुत ही रिफाइंड। यहाँ पर आपको electronic parking brake with auto hold function के साथ मिल जाएगा।
टॉर्क कन्वर्टर है।
यहाँ पर दो कप होल्डर्स और ये है इसका आर्म रेस्ट जो कि पूरा लेदर फिनिशिंग के साथ है। अंदर आपको स्टोरेज मिल जाएगी और एक यूएसबी आउटलेट है, टाइप सी आउटलेट है और 12 वोल्ट का सॉकेट भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और अच्छी खासी स्टोरेज के साथ कूल्ड ग्लो बॉक्स है ये, कूलिंग भी आपको इसमें मिलने वाली है, चिल्ड रहने वाला है ये। कुछ इस तरह से इसका सेंटर कंसोल एंड ऊपर का कैबिन आप पूरा देख सकते हो, फुल्ली एलईडी लाइट्स के साथ आता है। अब आप देखते रहो इसकी सेफ्टी को। एयरबैग्स आपको हर जगह मिल जाएंगे, यहाँ पर भी एयरबैग, इस साइड भी एयरबैग, आगे के आगे के तो है ही, फ्रंट में तो सभी देते, लेकिन आपको यहाँ पर भी एयरबैग्स, मतलब हर जगह आपको एयरबैग ही एयरबैग मिल जाएंगे इस गाड़ी में। और उसी के साथ सेफ्टी फीचर्स तो है ही इसमें, E S P, brake assist, hill hold, hill descent control, A B S, E B D, ये तो सब है। वायरलेस चार्जर यहाँ पर आपको मिलने वाला है। यहाँ पर अंदर आपको दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर वायरलेस चार्जिंग मिल रही है। यूएसबी आउटलेट भी है यहाँ पर और ऑक्स आउटलेट भी है, जिससे स्क्रीन में कंट्रोल हो जाएगा पूरा। और ये एडिशनल फीचर है इसका वायरलेस चार्जिंग। चलिए देखते हैं सनवाइज़र, तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं मिलता, इस साइड तो हो गया। और इस साइड आपको लाइट के साथ मिरर मिल जाता है, ये एक अच्छी बात है, दो लाइट्स आती है। और हाँ, इसका जो स्टार्ट स्टॉप बटन है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाएंगे। इस साइड है इसके ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स और इस साइड आपको ऑटोमेटिक वाइपर के कंट्रोल मिल जाते हैं। ऑटोमेटिक वाइपर्स और ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स आते हैं इसमें। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट देखते हैं तो आपको यहाँ पर टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट के साथ आपको इसका स्टीयरिंग व्हील मिलने वाला है, जो कि एक प्रीमियम फीचर है। क्रूज कंट्रोल तो आता ही है इसमें, जैसे कि मैंने बताया आपको, क्रूज कंट्रोल भी आता है। और ये है इसकी सेकंड रो सीट्स। मैं फिर भी एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पर आपको हेडरूम अच्छा खासा मिल रहा है और इस तरह हुक्स के साथ हैंडल है। लाइट्स वाइट कलर की मिल जाएंगे आपको चारों तरफ। इस साइड भी लाइट्स है, पीछे भी लाइट है, हर जगह लाइट्स है, तो लाइट्स की कोई कमी नहीं रहने वाली। वाइट कलर की एलईडी लाइट्स है। और एक नोटिसेबल चीज़ है, आप इसका हेडरेस्ट देख लो, कितना प्यारा, कितना खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल इसका हेडरेस्ट है सेकेंड रो का। और एक प्रीमियम फील देने वाला है आपको, बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील करवाएगा। तो ये आप देख सकते हो इसका जो सेंटर कंसोल है, ज़्यादा हम बड़ा भी नहीं है, तो यहाँ पर तीन जन आराम से बैठ पाएंगे, इतनी जगह है। और इसके थर्ड रो में भी तीन जन बैठ पाएंगे, मतलब छोटे छोटे बच्चे ही आप कह लो, वो बैठ पाएंगे, इतनी जगह है। प्रॉपर सेवन सीटर एसयूवी मैं इसे बोलना चाहूँगा। तो आप देख सकते हो इसका इंटीरियर तो गजब का लगता ही है, उसी की तरह ये प्रैक्टिकलिटी में भी पीछे नहीं है कोई किसी गाड़ी से। यहाँ पर आपको डेड पेडल भी मिलने वाला है, ये ऑटोमेटिक है तो यहाँ पर डेड पेडल भी आपको एडिशनल मिल जाएगा। चलिए ओपन करते हैं बोनेट और आपको दिखाते हैं इसका डीजल इंजन। तो बोनेट ओपन करने से पहले मैं बताना चाहूँगा कि इसकी ऑन रोड प्राइस है साढ़े सत्ताईस लाख से अट्ठाईस लाख के बीच आपको ये ऑन रोड पड़ने वाली है। आपके अलग अलग सिटीज़ में अलग अलग टैक्सेस होते हैं, तो उसके हिसाब से आप चेकआउट कर लेना शोरूम जाकर। फिलहाल आपके सामने है टू लीटर का क्रायोटेक टर्बोचार्ज डीजल इंजन, जो प्रोड्यूस करता है 168 bhp and 350 Nm का ये टॉर्क प्रोड्यूस करके देता है। Inline four cylinder diesel engine है ये, ऊपर नॉइस इंसुलेशन दी गई है लेकिन रिफाइंड इंजन है ये।
तो यहाँ पर आपको सारे यूनिट्स अलग अलग कंपार्टमेंट में मिल जाएंगे और इसकी जो पैकेजिंग है वो अच्छे से की गई है। और ये सेफ्टी वाइज भी बहुत ज़्यादा अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है गाड़ी। तो यहाँ पर सेफ्टी मेजर्स भी यहाँ पर मेंटेन किए गए हैं।
और ये इंजन बहुत।
बहुत ज़्यादा रिफाइंड है। यही इंजन हमें M G Hector, Jeep Compass, Jeep Meridian, Tata Harrier, Tata Safari, इन सब गाड़ियों में देखने को मिल जाएगा। इसका माइलेज जो है वो हाईवे पे 16-17 का रहने वाला है और सिटी कंडीशंस में ये 14-15 का दे देगी। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, take care, bye.